नमस्कार दोस्तों, भारत में जिस दिन लोकसभा चुनाव का रिजल्ट आ रहा था, यानी 4 जून को, उसी दिन नीट परीक्षा का रिजल्ट भी अचानक से घोषित कर दिया जाता है। आखिर लोकसभा चुनाव के परिणाम वाले दिन नीट एग्जाम का रिजल्ट घोषित करने के पीछे क्या कारण रहा होगा? हर साल परीक्षाओं में लाखों स्टूडेंट एग्जाम देते हैं और एग्जाम के बाद पता चलता है कि पेपर लीक हो गया है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो पिछले 10 सालों में अभी तक 45 से ज़्यादा सरकारी भर्ती परीक्षाओं का पेपर लीक हो चुका है। इसमें अनुमानित तीन करोड़ से ज़्यादा परीक्षार्थियों पर बुरा असर पड़ा है। इनमें से कुछ ही एग्जाम दोबारा कराए गए, वरना सारे एग्जाम अभी तक पेंडिंग चल रहे हैं। 10 साल के एग्जाम पेंडिंग चल रहे हैं। पेपर लीक मामले को देखते हुए साल 2024 में एक कानून भी लाया गया, लेकिन उस कानून के बाद भी लगातार पेपर लीक के मामले जारी हैं और केंद्र सरकार या सभी राज्य सरकारें पेपर लीक मामले को रोकने में पूरी तरह से फेल साबित हुई हैं। और तो और दो दो महीने पहले ही परीक्षाओं के पेपर लीक कर दिए जाते हैं। 2024 के छह महीने की बात की जाए तो अभी तक टोटल चार पेपर लीक हो चुके हैं। छह महीने में चार पेपर, जिसमें एक करोड़ से ज्यादा कैंडिडेट्स को अभी भी इंतजार है कि परीक्षा कब होगी कब नहीं, क्योंकि अभी तक डेट सामने नहीं आ पाई है। पिछले छह महीने में यूपी पुलिस भर्ती परीक्षा, यूपीपीएससी आरओ एआरओ परीक्षा, नीट यूजी परीक्षा और यूजीसी नेट परीक्षा के पेपर लीक हो चुके हैं। फरवरी 2024 में यूपी पुलिस भर्ती परीक्षा के समय उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ सरकार ने प्रेस नोट तक जारी कर दिया कि भर्ती परीक्षा जो है लीक नहीं हुई है और इस लीक मामले को दबाने की पूरी कोशिश हुई, बल्कि कई लोगों पर एफआईआर तक दर्ज हुई जिन्होंने लीक की बात ओपन की, लेकिन मामला मीडिया में आया तो योगी आदित्यनाथ भी कुछ नहीं कर पाया। इस परीक्षा में 50 से 60 लाख विद्यार्थियों का करियर दांव पर लगा हुआ था और बाद में योगी को स्वीकार करना पड़ा कि पेपर लीक हुआ था। इसी तरह यूपीपीएससी के समय भी हुआ। यूपीपीएससी में लगभग 11 लाख लोगों ने फॉर्म भरा और अब नीट परीक्षा में धांधली सामने आने पर भी सेम यही हुआ कि शुरुआत में हर किसी ने इसमें धांधली से इनकार कर दिया, लेकिन मामले ने जब तूल पकड़ा और मीडिया में खबरें आनी शुरू हुई, लेकिन तब भी मीडिया में खबरें आने के बाद, सब कुछ सामने आने के बाद भी केंद्र सरकार के किसी नेता मंत्री ने इस पर मुंह नहीं खोला। पंद्रह दिन के बाद में शिक्षा मंत्री की तरफ से ट्वीट निकलते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो चुनावी रैलियों में दो फुट का मुंह चौड़ा करके भाषण देते हैं, यहां पर मुंह में दही जमाए बैठे हैं और मुंह से एक शब्द तक निकालने को तैयार नहीं है। नीट परीक्षा में 23 लाख से ज्यादा लोगों ने फॉर्म भरा और अब उनका पूरा करियर दांव पर लगा हुआ है। उन्हें समझ में नहीं आ रहा है कि आगे इस परीक्षा का वेट करें या किसी और फील्ड में जाकर मेहनत करें, लेकिन किसी भी फील्ड में जाएं, एग्जाम दें तो एग्जाम तो सब जगह लीक ही होंगे। नीट के अलावा यूजीसी नेट परीक्षा अभी चार पांच दिन पहले यानी 18 जून 2024 को हुई थी। इसमें भी 11 लाख से ज्यादा अभ्यर्थियों ने यूजीसी नेट परीक्षा दी। पेपर लीक हो जाने की वजह से इस परीक्षा को रद्द कर दिया गया है।
अभ्यर्थी धरना दे रहे हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं, लेकिन मोदी साहब मुँह से कुछ भी बोलने को तैयार नहीं है। सुप्रीम कोर्ट भी मोदी सरकार की भाषा बोल रहा है और उसने भी परीक्षा को रद्द करने से मना कर दिया है। पिछले दस सालों में हमारा देश एग्ज़ाम पेपर लीक मामले में नंबर वन की पोजीशन पर खड़ा हुआ है। दस सालों में लगभग 45 पेपर लीक हो चुके हैं। कहीं और विश्वगुरु बने या ना बने, लेकिन हम लोग यहाँ पर विश्वगुरु बन चुके हैं। राज्य सरकारों के साथ केंद्र सरकार भी कोई एग्ज़ाम लीक कराए बिना पूरा करवा ही नहीं पा रही है। पेपर लीक की समस्या सिर्फ़ नौकरियों के एग्ज़ाम में ही नहीं है, बल्कि दसवीं और बारहवीं के बोर्ड के जो एग्ज़ाम है, उनमें भी पेपर लीक होने से हमारा देश अब नंबर वन की पोजीशन पर आ चुका है। बिहार बोर्ड की परीक्षा आज तक छह बार लीक हो चुकी है। पश्चिमी बंगाल में राज्य बोर्ड परीक्षा के पेपर कम से कम दस बार लीक हो चुके हैं। इसी तरह तमिलनाडु में 2022 में दसवीं और बारहवीं की बोर्ड परीक्षा के पेपर लीक हो गए थे। राजस्थान में 2018 से 2022 तक सरकारी नौकरियों के लिए होने वाली 12 परीक्षाएँ रद्द की गई, क्योंकि सभी के पेपर लीक हुए थे। पेपर लीक की घटनाओं में सबसे नंबर वन पर गुजरात और राजस्थान राज्य हैं। इन दोनों राज्यों में सात आठ सालों में चौदह चौदह बार परीक्षाएँ लीक हुई हैं। इसी तरह उत्तर प्रदेश में साल 2017 के बाद से अब तक 12 बार परीक्षाएँ लीक हो चुकी हैं। पश्चिमी बंगाल, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, महाराष्ट्र, बिहार और हरियाणा, कोई भी जगह ऐसी नहीं है, कोई भी राज्य ऐसा नहीं है जहाँ पर पेपर लीक ना हो रहे हों। पेपर लीक होना एक साधारण घटना नहीं मानी जा सकती। इन परीक्षाओं में लाखों स्टूडेंट का भविष्य दांव पर लगा होता है। पेपर लीक होना बताता है कि हमारे एजुकेशन सिस्टम में कितना ज़्यादा भ्रष्टाचार है और इसमें कितनी ज़्यादा खामियाँ हैं। और इन पेपर लीक को रोकने में नाकाम राज्य सरकारें या सेंट्रल गवर्नमेंट पूरी तरह से फेल होती जा रही है, जिससे यह साबित होता है कि सरकार खुद भ्रष्ट है, तभी पेपर लीक नहीं रोकना चाहती, खुद से। क्या ऐसे देश में एग्ज़ाम स्कैम रुक सकते हैं, जहाँ पर पेपर लीक होने के बाद एजुकेशन मिनिस्टर पंद्रह दिन के बाद में ट्वीट करता है? एजुकेशन मिनिस्टर के सोशल मीडिया हैंडल को खंगालो तो उस पर मोदी जी की एडवर्टाइजमेंट के अलावा शायद ही आपको कुछ और दिखता हो। सोशल मीडिया हैंडल को देखकर लगता है कि धर्मेंद्र प्रधान एजुकेशन मिनिस्टर नहीं है, बल्कि मोदी जी के प्राइवेट और पर्सनल एडवर्टाइजिंग एजेंसी है। अभी कल परसों एक क्लिप वायरल हो रही थी जो कि सावित्री ठाकुर की क्लिप थी। सावित्री ठाकुर केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्री हैं। महिला एवं बाल विकास मंत्री से हिंदी में बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ नहीं लिखा गया। कितने शर्म की बात है कि केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्री पर बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ वो भी हिंदी में नहीं लिखा जा रहा है। और मोदी सरकार और भाजपा के भक्त छाती पीट पीट कर कहते हैं कि ये देश विकास की तरफ़ जा रहा है, देश विश्वगुरु बनने जा रहा है। अनपढ़ गवार लोगों के हाथ में मंत्री पद देकर घंटा विकास हो रहा है। पेपर लीक मामले में करोड़ों नहीं, अरबों रुपए कमाए जाते हैं और एक बड़ा हिस्सा इन नेताओं और मंत्रियों के पास भी जाता है, न सिर्फ़ इनके पास, बल्कि सरकार के पास भी जाता है। यही वजह है कि राज्य सरकार हो या केंद्र की सरकार, पेपर लीक को रोकना ही नहीं चाहती है।
ये वही मोदी सरकार है जो 2013-14 में विधवा विलाप करती थी कि हम भ्रष्टाचार को खत्म करके काला धन वापस लाएँगे। सौ दिन मांगते थे मोहलत में, लेकिन आज हर पेपर लीक में अरबों रुपए का काला धन बनता है और विदेशों में खुलेआम भेजा जा रहा है। लेकिन हमारे महामानव अविनाशी नरेंद्र मोदी मुँह खोलने को तैयार नहीं है। महामानव का मुँह खोलना तो छोड़िए, उनके मंत्री तक ज़िम्मेदारी लेने को तैयार नहीं है। रेल दुर्घटना होने पर अश्विनी वैष्णव रेल मंत्री कोई ज़िम्मेदारी नहीं लेता। पेपर लीक होने पर एजुकेशन मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान ज़िम्मेदारी लेने से साफ़ मना कर देता है। और मज़े की बात यह है कि इनका इस्तीफा भी कोई नहीं मांग रहा, क्योंकि इन्हें आने वाले हरियाणा विधानसभा चुनाव में भाजपा ने अपना चुनाव प्रभारी बनाकर हरियाणा भेज दिया है। इनकी जवाबदेही अब सिर्फ़ इतनी है कि आने वाले हरियाणा चुनाव में जीत दिलवानी है, फिर चाहे हर रोज एग्ज़ाम लीक हो, हर रोज रेल दुर्घटना हो, हर रोज लाखों करोड़ों सैकड़ों आदमी मारे जाएँ। इन्हें कोई भी किसी भी तरह से घंटा फ़र्क नहीं पड़ता। अब सीबीआई जाँच का नाटक शुरू हो चुका है और फाइनल में जो परिणाम आएगा सीबीआई जाँच का, वो आपको, हमको, सबको पता है, क्योंकि छोटी मछलियों को फंसाया जाएगा और बड़ी मछली सेफ़ हो जाएगी। असल में कोई भी राज्य सरकार हो या केंद्र की सरकार, पेपर लीक रोकने में पूरी तरह से फेल तो है ही, बल्कि ये सरकारें भ्रष्टाचार में लिप्त हैं। इसी वजह से पेपर लीक को जानबूझकर रोकना नहीं चाहती हैं, चाहे इसके लिए करोड़ों स्टूडेंट का जीवन दांव पर क्यों ना लग जाए।